जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज बुधवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी आ सकती है, पेट का विशेष ध्यान रखें। क्या करें? भूखे व्यक्ति को यथासंभव भोजन कराएं। वृषभ राशि वाले, किसी भी योजना में सोच समझकर पूंजी निवेश करें, सतर्क रहें। क्या करें? ओम ह्रीं श्री अजितनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। मिथुन राशि वाले, ईमानदारी से कार्य करें, व्यर्थ में ना उलझें। क्या करें? काली मिर्च 50 ग्राम या उससे अधिक कितनी भी दान करें। कर्क राशि वाले, मामलों को शांति से सुलझाएं, मतभेद उभर सकते हैं। क्या करें? चौके में अनार का दान करें अगर संभव हो तो। सिंह राशि वाले, सामाजिक मान सम्मान मिल सकता है, मानसिक शांति भी बढ़ेगी। क्या करें? ओम ह्रीं श्री पद्म प्रभु जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें। कन्या राशि वाले, दूसरों के कार्य में हस्तक्षेप ना करें, जल्दबाजी से बचें। क्या करें? जिन मंदिर जी में दर्शन अवश्य करें। तुला राशि वाले, आज सामान्य लाभ का दिन, लेकिन आलस्य से बचना पड़ेगा। क्या करें? रोली का टीका अपने माथे पर लगाएं। वृश्चिक राशि वाले, अधिक भावुक ना बने, स्वयं पर नियंत्रण रखें। क्या करें? श्री पारसनाथ चालीसा एक बार हल्की आवाज में पढ़ें। धनु राशि वाले, तनावपूर्ण जीवन शैली से बचें, भजन पूजा पाठ में मन लगाएं। क्या करें? श्री मंदिर जी की दान पेटिका में दान अवश्य डालें। मकर राशि वाले, अपनी सोच को सकारात्मक रखें, दूसरों की अधिक चिंता ना करें। क्या करें? 5 मिनट का मौन दिन में 2 बार रखें।
कुंभ राशि वाले धन संबंधी निर्णय सोच समझ कर लें, पत्नी या पति की भी सलाह अवश्य लें। क्या करें? वेदी पर नौ छोटी इलायची ओम ह्रीं श्री विमलनाथ जिनेन्द्राय नमः बोलकर चढ़ाएं। मीन राशि वाले विरोधी पक्ष मान सम्मान में सेंध लगा सकते हैं, सचेत रहना बहुत जरूरी। क्या करें? नमोकार महामंत्र की एक माला फेरें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप भोजन करें तो आपका मुख पूरब या उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका भोजन जल्द हजम होगा और आपकी पाचन क्रिया भी सही रहेगी। तो ध्यान रखें, भोजन करते हुए आपका मुख हमेशा पूरब या उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए। आज की सलाह के पश्चात अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है सोहन लाल जैन जी ने गुड़गांवा से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, मेरे दामाद निश्चित रूप से बहुत अच्छे हैं, मगर मेरी बेटी उन पर शक करती रहती है और यह उनके घर में विवाद का कारण है, तो मैं ऐसे में क्या करूं? देखिए सोहन लाल जी, आपने जो अपनी पुत्री और दामाद की कुंडली मेरे पास भेजी है, मैं बता दूं कि दामाद की कुंडली वास्तव में बहुत अच्छी है। बस समस्या थोड़ी सी पुत्री की कुंडली में है कि उसकी कुंडली में सप्तम भाव में चंद्रमा और शनि एक साथ बैठकर विष दोष बना रहे हैं। यह उनके वैवाहिक जीवन को डिस्टर्ब करने का काम कर रहा है। आप बिटिया से कहें कि वह दो उपाय करे। एक तो शाम के समय चंदा प्रभु चालीसा अवश्य पढ़े और दूसरा प्रत्येक शनिवार 21 लौंग लेकर मंदिर में जाएं और एक एक लौंग पर ओम ह्रीं श्री मुनि सुव्रतनाथ जिनेन्द्राय नमः बोलकर 21 लौंग चढ़ा दे। अगर ऐसा बिटिया करेगी तो निश्चित रूप से एक बड़ा परिवर्तन उसको देखने को मिलेगा। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।